हेलो, नमस्कार किसान साथियों, indiantechnicalfarming चैनल में आपका स्वागत है, जहां पर बात होती है केवल और केवल किसान की। मेरा नाम DALBIR है और मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरे इस यूट्यूब चैनल का नाम indiantechnicalfarming है और आज मैं आपके लिए खेती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूं। इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूं कि कपास की खेती में कौन-कौन सी खाद डालें व कौन-कौन से स्प्रे करें जिससे कि हमें कम खर्च व कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा फसल की पैदावार प्राप्त हो, जिससे कि हमें एक अच्छी इनकम प्राप्त हो। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको खेती से जुड़ी सभी जानकारी प्राप्त हो। अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, कमेंट व indiantechnicalfarming चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि अन्य किसानों को खेती से जुड़ी सभी जानकारी प्राप्त हो और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। किसान साथियों, जुलाई महीने में कपास की फसल दो से तीन महीने की हो जाती है। अब हम इसके अंदर कौन-कौन सी खाद डालें जिससे कि फसल की पैदावार अच्छी हो। बात करते हैं खाद की। सबसे पहले खेत की अच्छी तरह निराई व गुड़ाई कर दे जिससे कि खेत में खरपतवार पूरी तरह नष्ट हो जाए। अब हम बात करते हैं खाद की। अगर आप डीएपी का इस्तेमाल करते हो तो एक एकड़ के लिए 50 किलो डीएपी व 25 से 30 किलो पोटास व 10 किलो जिंक 21% वाली ही डालें। अगर आप एसएसपी का उपयोग करते हो यानी सिंगल सुपर फास्फेट, तो एक एकड़ के लिए दो कट्टे एसएसपी, 25 से 30 किलो पोटास व 10 किलो जिंक 21% वाली ही डालें। खाद की आप मशीन की सहायता से बिजाई भी कर सकते हो। अगर आप स्प्रे के रूप में खाद का इस्तेमाल करते हो तो एक एकड़ के लिए एक किलो एनपीके उन्नीस उन्नीस का ही स्प्रे करें। एक के जी एनपीके को 100 लीटर पानी में घोलकर एक एकड़ की फसल पर उसका स्प्रे कर दे। आप खाद का इस्तेमाल आप मिट्टी की जांच के अनुसार भी कर सकते हो। पौधे को नाइट्रोजन, फास्फोरस व पोटास की सबसे अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है। अब हम बात करते हैं स्प्रे की। कपास की फसल में पहला स्प्रे माहू कीट तेला की रोकथाम के लिए हल्की दवा का ही स्प्रे करें, जैसे कॉन्फिडोर इत्यादि। 40 से 50 ग्राम कॉन्फिडोर दवाई को 200 लीटर पानी में अच्छी तरह घोलकर एक एकड़ में स्प्रे कर दें। अब हम बात करते हैं, अगर पौधे पर फूल आना शुरू हो जाए तो फूलों की संख्या में वृद्धि व फूलों को झड़ने से रोकने के लिए प्लानोफिक्स जैसे टॉनिक का ही स्प्रे करें। प्लानोफिक्स, कल्टार या चमत्कार जैसे टॉनिक का ही इस्तेमाल करें। 40 से 50 ग्राम प्लानोफिक्स को 200 लीटर पानी में घोलकर एक एकड़ में इसका स्प्रे कर दे। प्लानोफिक्स एक प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर टॉनिक है जो फल व फूलों की संख्या में भारी वृद्धि करता है, फूलों को झड़ने से रोकता है, इससे फलों का वजन भी बढ़ जाता है, फल एकदम स्वस्थ होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर व कमेंट करें व indiantechnicalfarming को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।